हलो एवरिवन वेल्कम तो आर यूट्यूब चैनल स्टडी एक्स्टेंट आज की वीडियो में हम लोग जियो ट्रॉपिस्म के बारे में बात करेंगे इससे पहले मैंने आपको एक पढ़ा चुका है जो की है आपका फोटो ट्रॉपिस्म राइट वीडियो अपने ना देखी हो तो आप इसे देख सकते हैं ठीक है उसका link डिस्क्रिप्शन में है ठीक है या फिर वीडियो की last view से annotate भी कर रखा है तो वहां से भी आप देख सकते हैं तो आज की वीडियो में हम लोग सिर्फ जियोट्रॉपिजम का मेन कंसेप्ट है उसे यहां पे लर्न करेंगे और जो आपको जो नोट्स चाहिए उसका पीडियाफ आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा ठीक है तो वीडियो के एंड में जाकर आप उसको ले ले लेना वहाँ से तो यहां पे आपको क्या करना है आज सिर्फ और सिर्फ फोकस करना है जो मैं कंसेप्ट दे रही हूं जियोट्रॉपिजम का वह आपको समझना है बाकी आपको नोट्स की चिंता बिल्कुल ने करनी है उसके लिए मैं आपको पीडियोफ लास्ट में प्रवाइड करवा प्रीवेस वीडियोज में भी बता चुकी हूं थोड़ा सा ब्रीफली शॉटली की जियोट्रॉपिजम क्या होता है जब हमारा जो प्लांट होता है वो ग्राविटी की तरफ रिस्पॉंस करता है तो आप उसे जियोट्रॉपिजम के नाम से भी जानते हैं अगर आपको कही पर ग्राविट्रॉपिजम लिखा हुआ मिल जाता है तो आपको बिल्कुल परिशान होने की जरूत नहीं है ठीक है दोनों एक ही चीज़ होती है दोनों का मतलब एक ही होता है ठीक तो शुरुबात करते हैं जैसे कि हमारे जो अर्थ है हमारा जो धरती है प्यारी उसमें क् आपकी एक force present है जो कि क्या करती है आपकी attract करके रखती है ठीक है कि एक attractive force जो है आपकी अर्थ में present होती है फॉर एक्जांपल आप बॉल फेकते उपर की तरफ ठीक है आपने यहां से अर्थ सर्फेस पे खड़े वे हो सपूस करना आपने बॉल उपर फेकी बॉल उपर फेकने के बाद आप यह देखते है थोड़े जम्में बाद वो नीचे ही आके गिरती है क्यों नीचे आके गि डाउनवर्ड फोर्स प्रिजन्ट होती है जिससे हम ग्राविटी कहते है ठेक है इतनी बात क्लियर हो गई होगी तो यह जो ग्राविटी होता है जब हमारा प्लांट जो है इसी ग्राविटी की तरफ ठीक है डावर्ड डेरेक्शन में या फिर कह लीजे इस सिंपली इसको इतना समझ लिजिए कि जब हमारा plant यह जो force जो present है यह जो attractive force जो earth में present है जिसे हम gravity कहते हैं उसकी तरफ उसके according response करता है तो आप उसे geotropism कहते हैं इतनी बात clear हो गई होगी सो यह जो पूरा process होता है geotropism का वो कुछ इस तरीके से होता है कि आप क्या करोगे आपने कभी भी किसी planted pot को देखा होगा मतलब कि जिसमें ऐसा pot जिसमें plant लगा हुआ हो तो आपने यह देखा होगा कि जो root होती है root वाला जो portion होता है वो क्या करता है जमीन की तरफ grow करता है नीचे धर्थी की तरफ grow करता है बढ़ता है ठीके और ताकि उसको क्या स्मिल सके उसे पानी मिल सके soil से minerals मिल सके और पानी मिल सके और similar way में आपने देखा होगा कि जो shoot होता है, जो stem वाला area होता है, वो उपर की तरफ बढ़ते जाता है तो ये जो होता है, दोनों के दोनों condition में geotropism हो रहा है यहाँ पर देख रहे हो, दोनों में geotropism हो रहा है ठीक है, बट ये जो root वाला area है, वो क्या कर रहा है? जो gravity होती है, वो अंदर की तरफ, नीचे की तरफ खीचती है पर यहाँ पर जो plant है, जो stem है, वो उपर की तरफ उग रहा है यहाँ पर जो stem वाला area है, वो opposite direction में, जो आपका gravity के है, ग्राविटी के opposite direction में ग्रो कर रहा है that means कि यह जो है आपका negative जियोट्रॉपिज्म शो कर रहा है, ठीक है? फिरसे जो root है, वो आपकी gravity की direction में, धर्ती की direction में ग्रो कर रहा है इस वज़ा से यह positive जियोट्रॉपिज्म है, ठीक है? positive जियोट्रॉपिज्म है और यहाँ पे जो shoot वाला area जो stem वाला area है वो क्या कर रहा है वो opposite gravity के opposite direction में grow कर रहा है इस वज़ा से क्या है यह negative geotropism है और show दोनों कर रहे हैं geotropism ठीक इतनी बात clear हो गई होगी मेरे इसाब से आप लोगों को अब क्या कर लेते हैं अब इसको एक experiment से पढ़ लेते हैं ठीक ह तो आप लीजिए एक experiment के रूप में आप समझें कि अगर हम लोग क्या करते हैं एक glass jar लेते हैं जैसे कि यहाँ पे आपको दिख रहा होगा एक glass से बना हुआ एक jar लेते हैं ठीक यह pot लेते हैं ठीक उसमें एक plant को उगाते हैं plant को डालते हैं ठीक है देखोगे आप ये ठीक तो वो क्या करेगा जो root जो होगा वो क्या करेगा नीचे की और नीचे की direction में वो करेगा बढ़ेगा ग्रो करेगा और बात करें stem वाला area जो stem वाला area वो उपर की और बढ़ेगा बट फिर second case में क्या करते हो आप अगली बार आप क्या करते हो अपने जो glass jar है जो आपका pot है उसको आप क्या कर दोगे horizontally मतलब तेड़ा लेटा के रख दोगे ठीक है लेटा के रखने के बाद आप क्या करोगे देखोगे कुछ दिन तक तो ऐसा ही रहेगा कि direction में जैसा था वैसा कर वैसा ही रहेगा पौध हाँ थोड़ी ही दिनों बाद कुछ ही दिनों बाद आप यह observe करने लग जाओगे कि जो आपका जो stem जो आपने लिटा दिया था वो क्या था इस डिरेक्ट नीचे की direction में ग्रोग करा हुआ था ठीक और अब आप अब अबजर्व करोगे कि वो pot तो ऐसा ही horizontal है बट जो root का जो growth है ना वो क्या होगा bend हो जाएगा gravity की direction में हो जाएगा जैसे यहाँ पर case में दिख रहा है था तो ऐसा पर कुछ दिन बाद आप यह देखोगे कि उसका growth जो है फिर से जमीन की तरफ gravity की तरफ ही नीचे की तरफ downward direction में उसकी root की growth होने लगती है और जो आपका जो stem है वो क्या करता है उपर की तरफ grow करने लग जाता है फिर से जब यह नीचे की तरफ grow कर रहा है that means यह show कर रहा है positive mark my words positive ठीक है positive geotropism और जो stem जो है वो bend कर रही है upward direction में मतलब gravity की opposite direction में ठीक है धरती से उपर की और जाने की कोशिश कर रही है that means यहाँ पर क्या होएगा negative geotropism so यह concept होता है geotropism का जिसे हम gravitropism भी कहते हैं so hopefully इतनी बात आपको clear हो गई होगी तो geotropism को simple words में एक बार फिर से मैं आपको sum up कर देती हूँ कि geotropism क्या होती है जब हमारा जो plant है वो अपना response करे gravity की direction में चाहे वो positive response करे चाहे वो negative response करे that means चाहे वो gravity की तरफ response करे या gravity के opposite response करे पर फिर भी वो जब gravity को response करता है तो आप उसे geotropism कहते हैं ठीक है तो geotropism में दो conditions आती है एक आती है positive geotropism एक आती है negative geotropism जो कि मैं आपको हैं समझा चुकी हूँ आप चाहें तो इसका example भी code कर सकते हैं ये वाला और मैं चाहूंगे अगर exam में पूछा जाता है आप से geotropism तो आप थोड़ा सा उसको लिख कर अगर आप इस diagram को बनाएंगे तो आपको marks बहुत अच्छे बहुत जाएंगे ठीक है क्योंकि mostly क्या बहुत जादा चीजे टीचर नहीं बढ़ना चाहता होता है तो आप points में लिखकर ठीक है points में लिखकर अगर diagram बना दोगे न तो भी teacher उतना समझ जाते हैं कि हाँ बच्चे को आता है सो यह आपको मतलब benefit देगा कि आप जादे से जादे डाइग्रामस अगर बनाते हैं biology में तो ठीक है सो इतना आपका geotropism का हो गया हिस्सा अगली वीडियो में हम लोग बात करेंगे आपका thigmotropism के बारे में hydrotropism उसके बार फिर chemotropism ठीक है So hopefully इतनी वीडियो clear हो गई होगी वीडियो पसंद आई हो तो like करिएगा, share करिएगा अपने friends के साथ और channel को subscribe करिएगा अगर आप new user हैं और आपको इसी तरह की वीडियो चाहिए तो और परिशान बिलकुल मत होईगी क्योंकि आपको जो इसकी notes है वो आपको PDF मिल जाएगी description में, तो वहां से आप पढ़ लेना बट यहां पर आपने concept समझ लेना उसके बाद ही उसे पढ़ना तो फिर आपको बहुत जादा अच्छे से समझ आ जाएगा